नमस्ते दोस्तों, मैं पूनम आपका Housefull kitchen में स्वागत करती हूँ। तो आज के इस वीडियो में चावल के परफेक्ट लड्डू कैसे बनते हैं वो सीखेंगे हम लोग। चावल के ये लड्डू बहुत ही टेस्टी होते हैं और इसे एक महीने तक स्टोर किया जा सकता है। तो देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बन के तैयार हुए हैं और इसको बनाने में ज़्यादा कोई ना सामान लगा है और ना ज़्यादा मेहनत लगा है। फटाफट ये लड्डू बन के तैयार होते हैं। तो बस एक ही चम्मच घी लगा है और एक गिलास से भी कम दूध लगा है और इतने सारे लड्डू बन के तैयार हुए हैं। तो इसका स्वाद आप लोगों को इतना पसंद आएगा कि आप लोग इसे बार बार बनाना पसंद करोगे। और जो सामग्री इसमें डली गई है वो सभी हमारे घर में अवेलेबल होते हैं हर समय, तो आप लोग इसे देखते ही बनाना पसंद करोगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एक ही वीडियो में आप चावल के परफेक्ट लड्डू कैसे बनाए जाते हैं वो सीख लीजिएगा। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए कैसे ये लड्डू बना है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले चावल का आटा बनाएंगे। तो ये दो कटोरी अरवा चावल ले लिए हैं। ये मोटे वाले चावल हैं, जिससे खीर बनते हैं वो चावल नहीं, मतलब बासमती चावल नहीं है, ये मोटे वाले चावल हैं। तो इसे हम लोग अच्छे से साफ़ करके धो लेंगे और धो के लगभग 10 से 15 मिनट पानी में ही छोड़ देंगे। तो जब चावल से साफ़ पानी आने लगे, मतलब तीन चार पानी अच्छे से चावल को धो लेंगे। तो देखिए चावल से साफ़ पानी आने लगे हैं, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहे तो चाय छन्नी से भी इसे छान सकते हैं। इसे मैं हाथ से ही निकाल के किसी प्लेट में रख रही हूँ और इसे अब फैला के पंखा के नीचे रख देंगे। आप चाहें तो कॉटन के कपड़े पर भी इसे फैला सकते हैं। तो इसे मैं प्लेट में ही पंखा के नीचे रखूँगी तो एक डेढ़ घंटे में ये सारे पानी सूख जाएंगे। तो देखिए एक डेढ़ घंटे हो गए थे और सारे पानी सूख गए थे। तो इसे मिक्सी में पीस लेंगे। चावल में पानी बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, नहीं तो पीसने में चिपकेंगे। तो देखिए पानी नहीं थे और चावल फूले हुए थे, तो बहुत ही बढ़िया आटा बन के तैयार हुआ है, एकदम बारीक पीसे हैं। इसी तरीके से सारे चावल को आप पीस लीजिएगा और पीस के एक छन्नी से इसे छान लीजिएगा। तो देखिए इसी तरीके से बनाना है। तो अब चलिए गैस चूल्हा चला जलाते हैं और इसमें एक कढ़ाई रखते हैं और दो कटोरी चावल के आटे को डाली हूँ और इसे सूखा ही भूनेंगे, कोई घी नहीं अभी डालेंगे और गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पे इसे धीरे धीरे भूनेंगे। लाल नहीं करना है, केवल चावल का कच्चापन दूर करना है और चावल से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो पाँच सात मिनट के बाद चावल देखिए भुन गए हैं, चावल हल्के भी हो गए हैं। तो इसमें एक कटोरी नारियल का बुरादा डाल रहे हैं। नारियल के बुरादा आपको किराने के स्टोर पर मिल जाएगा। अगर नारियल का बुरादा ना हो तो सूखा नारियल भी डाल सकते हैं, काट के बारीक बारीक। तो देखिए ये चावल और नारियल का बुरादा अच्छे से भुन गए थे तो इसमें एक चम्मच घी डाल दिए हैं। ये देसी घी है, इसमें देसी घी ही डालें, बहुत अच्छा खुशबू आएगा और बहुत अच्छा फ्लेवर भी आएगा। तो देखिए कुछ ही देर में ये दोनों अच्छे से भुन गए। इसी तरीके से आपको भुनना है। हल्का पिंकिश हो गया है, इसका मतलब है हमारे चावल अच्छे भुन गए हैं। तो देखिए इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। अब इस पर एक गिलास से भी कम दूध है, उसे डाल के अच्छे से बॉईल करेंगे। तो देखिए उसी कढ़ाई में मैं ये दूध को बॉईल कर रही हूँ। तो इसे थोड़ा सा गाढ़ा करना है, तभी तो रिच फ्लेवर आएगा ना, बहुत स्वादिष्ट बनेगा, क्योंकि खोया तो डाल नहीं रहे हैं। तो इस दूध को ही थोड़ा गाढ़ा करेंगे। जितना में लड्डू हमारे बन के तैयार हो जाए उतना गाढ़ा इसे करना है। अभी काफ़ी पतला है। तो देखिए पाँच मिनट में ये गाढ़ा हो गया है। अब इसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे। दो कटोरी चावल का आटा था, एक कटोरी नारियल का बुरादा था और एक कटोरी चीनी डाल के इसी में इसे पिघला लेंगे। देखिए जब चीनी डालेंगे तो थोड़ा दूध पतला हो जाएगा, चीनी पिघलेगा तो, लेकिन फिर थोड़ी ही देर में वो सेट हो जाएगा। तो देखिए, और जब दूध को खौलाएं तो ऊपर में जो दूध सटा हुआ रहता है उसे खुरच खुरच के फिर से कढ़ाई में ही डालते जाएंगे। देखिए हमारा दूध सेट हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। तो जितना लड्डू बनाने में हमें लगेगा दूध उतना गाढ़ा कर लेंगे। लगातार चलाते हुए दूध को सुखाएंगे। इसे छोड़ेंगे तो नीचे से पकड़ लेगा। तो इसे लगातार चलाते हुए दूध को सुखाते हुए रहेंगे और ऊपर से जो भी दूध कढ़ाई में चिपकता है उसे खरोच खरोच के फिर कढ़ाई में ही गिराते जाएंगे। तो देखिए हमारा दूध अब गाढ़ा हो चुका है। इतना ही गाढ़ा हमें चाहिए। देखिए परफेक्ट है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और दूध को ठंडा करेंगे। मतलब दूध बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, उंगली डालें तो जले नहीं, बस उतना गर्म होना चाहिए। तो चलिए अब इसे ठंडा कर लेते हैं। और यहाँ जो पाउडर भून के रखे थे चावल और नारियल का, उसमें उसमें एक चम्मच elaichi powder डाल देंगे। और यहाँ कुछ काजू और कुछ बादाम को टुकड़े कर लिए हैं। देखिए ये अपना इच्छा अनुसार आप डालें, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास हो उसे डाल दें। तो मैं यहाँ काजू और बादाम डाली हूँ टुकड़े टुकड़े करके। अब इसी में इसे मिला देंगे। देखिए अब अच्छे से मिल गए हैं। अब चलते हैं, वो जो दूध ठंडा हुआ था उसे डालेंगे। तो देखिए दूध हमारा गाढ़ा इतना ही चाहिए था, हो गया है। और इसे अब इसमें डाल देंगे आटा में। अब इसे चम्मच से मिला देते हैं।
देखिए, इसी तरीके से आप मिला लीजिएगा और जितना आपको दूध लगे उतना डाल दीजिएगा। तो इतना ही चाहिए लड्डू बनाने के लिए, तो पूरा गीला नहीं करेंगे। अब अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब इसे नींबू के साइज़ का लेकर गोल गोल हथेलियों से दबाते हुए करेंगे। तो देखिए, नींबू के साइज़ का लड्डू बनाएंगे हम लोग। तो ईज़िली ये लड्डू बन जाएंगे, बहुत ही लाजवाब ये लड्डू बन के तैयार होते हैं। तो देखिए, अब अपने हथेलियों में इसे रोल करके गोल एकदम परफेक्ट लड्डू बना लेंगे। देखिए बन गया ना। इसी तरीके से सारे लड्डू हम लोग बनाएंगे। तो नींबू के साइज़ का लेंगे और इसे मुट्ठी से दबाते हुए लड्डू बनाएंगे और फिर इसे हाथों में इस तरीके से घुमाएंगे तो परफेक्ट शेप हो जाएगा। और देखिए कितना घी छोड़ा है। नारियल में भी अपना तेल छोड़ता है और एक चम्मच ही घी था, दूध सूखा है उसका घी हो गया। तो ये बहुत ही रिच लड्डू बन के तैयार होंगे। तो इसी तरीके से सारे लड्डू हम लोग बना के तैयार कर लेंगे और ये लगभग एक महीने तक ख़राब नहीं होंगे। और बहुत मज़े से कोई भी आए, गेस्ट आए या घर में ही खाने का मन करे तो आप इसे बना के खाएं, बहुत मज़ा आने वाला है। बहुत टेस्टी ये लड्डू बन के तैयार होते हैं। देखिए, तो इसी तरीके से हम लोग सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। देखिए सारे लड्डू बन गए हैं, लग रहे हैं ना अमेजिंग, और स्वाद तो बहुत पसंद आएंगे आपको। तो चलिए हम लोग सारे लड्डू बना लिए हैं। अब देखिए ये लाजवाब सा लड्डू तोड़ के दिखाते हैं। बहुत ही सॉफ्ट ये लड्डू बन के तैयार होंगे और खाने में तो ये माइंड ब्लोइंग लगता है, बहुत ही टेस्टी होता है और ज़्यादा घी तेल भी नहीं डला हुआ है, इसलिए बहुत हेल्दी होता है। तो आप लोग इसे ज़रूर बनाइए, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। और इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के एक महीने तक स्टोर किया जा सकता है। तो वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के और पर क्लिक कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खाते रहें, खिलाते रहें। Take care, bye bye.